गर्मी में इसे एक बार पीने से लू तो बिल्कूल भी नहीं लगेगी और पूरे शरीर में ठंडक रहेगी साथ में इसे श्टोर करके तीन महिने तक रख सकते हैं और ये बहुत ही हेल्दी है साथ में फटा-फट से बन जाता है वैसे मार्कीट में कई सारे आम पन्ना मिलते हैं उसके अंदर में बहुत सारा पिजर्विटिव रहता है और ये हमारे घर का एकदम बना हुआ सुध है इसमें कोई मिलावट नहीं है ये सारी ही घर की चीजों से बना हुआ है और ये बहुत ही हेल्डी है नमस्ते दोस्तो मेरी रेसेपी में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरी रेसेपी पसंद आए तो प्लीज इसे लाइक कर देना मेरी चैनल पर पहली बार है तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर देना सब्सक्राइब करना बिल्कूल फ्री है तो चलो रेसेपी बनाना स्टार्ट करते हैं मैंने यहाँ पर आम लिया है यह वाला आम ज्यादा खट जिससे कि आप में चीनी इसमें ज्यादा डालनी पड़ेगी और ज्यादा चीनी हमारी हेल्थ के लिए अच्छी नहीं रहती है इसके लिए हमें जब आम सलेक्ट करेंगे तो आम ही हमें कम खटे वाले ही लेने हैं तो सबसे पहले हमें आम के छिलके उतार लेने हैं मैंने आम क चिल के सबसे पहले उतार लेंगे तो जो हमारा आम पन्ना बनाने का समय है बहुत ही कम लगेगा और जटपट से बन जाएगा एक कड़ाई के अंदर में मैंने आम को रख दिया है इसके अंदर में एक कप के जितना पानी डाला है इसको 7-8 मिनिट के लिए बॉयल करेंगे और इसको हमें आम का पन्ना जब बनाते हैं तो ए बात भ्यान रखनी है कि हमें जो बरतन है वो श्टील का ही लेना है अलुमिनियम का बरतन में आम को बॉयल नहीं करना है तो आम हमारा बॉयल हो गया है ये देखिए 7-8 मिनिट के अंदर में आम इस तरीके से अच्छे से पक जाएगा ये देखिए मैं आपको चम्मत से पास से दिखा रही हूं एकदम ही ये पक गया है एकदम अंदर में चम्मत जा रही है तो आम हमारा अच्छे से बॉयल हो गय और इसके छिलके हमने पहले उतार लिये थे तो ए बड़ी आसानी से इसका पल्प निकल आएगा और छिलके से हमें निकालने में थोड़ा सा पल्प हमारा वेश्ट हो जाता है तो हमारा यहां पे वेश्ट भी नहीं होगा यह ठंडी हो गई है तो अभी हम इसका पल्प निका तो हमने दोनों ही आमका पल्प इस तरीके से निकाल लेना है दोस्तों मेरी आप सभी से रिक्वेस्टे रेसेपी पसंद आती है तो प्लीज इसे लाइक कर देना पसंद आए तो डिसलाइक कर देना कुछ न कुछ जरूर कर देना यहाँ पर हमने आमका पल्प निकाल लिया है अभी एक श्टेनर की सहायता से इसको थोड़ा सा छान लेंगे ताकि इसमें जो कुछ रेसे वगेरे है वो सब निकल जाए तो इसको इस तरीके से बस थोड़ा गोल-गोल घुमाएंगे तो सारा ही रेसा वगेरे कुछ रहेगा सब निकल जाएगा तो इसको हमने छान लिया है अभी चलते हैं नेक्स टेप की ओर ये देखे मैं आपको पास से दिखा रहे कितना क्रीमी और सौप्ट निकला है कडाई में चीनी डालेंगे यहाँ पर मैंने एक कटोरी चीनी लिया है और एक कटोरी पानी डालेंगे करीबन 200 ग्राम के जितना च मैं आपको पास से दिखा रहे हैं बस हाथ में हलका चिपचिपा पन आना चाहिए ना तो हमें इसका कोई तार वाली चाशनी बनानी है बस इसको खली मैल्ट कर लेना है जब चिनी हमारा अच्छे से घुल गया है तो जो हमने पल्प को छान के रखा था सारा ही पल्प इसके के से करेंगे तो पुरा ही पल्प मिक्स हो जाएगा अभी इसके अंदर में डालते हैं फुटा हुआ इलाईची इलाईची बहुत ही ठंड़ा रहता है और हमारी हेल्थ के लिए अच्छा है इसलिए हमें इलाईची डालना बहुत जरूरी है साथ में भूना हुआ जीरा ड यह देखिए मैं आपको पास से दिखा रहे हूं इसकी कुश्बू तो इतनी अच्छी है मैं आप तक पहुंचा नहीं सकती हूं अगर आपको मैं दिखा जरूर सकती हूं तो इसके अंदर थोड़ा फूड कलर डालेंगे तक यह बिल्कुल ही बाजार में जैसा मिलता है आम पन्ना उसी के जैसा दिखे फूड कलर डालना ओप्शनल है आपको पसंद है तो डालिए नहीं डालना है तो आप स्किप भी कर सकते हैं इसको डालने के बाद में इसको हमें दीरे-दीरे करके मिक्स कर देना है यह देखिए इस तरीके से हमने मिक्स कर लिया है अभी इसको हम ठंडा कर लेते हैं और ठंडा होगा उसके बाद में हम इसके अंदर में डालेंगे एक सिक्रेट चीज जी हाँ इसमें डालेंगे निम निम्बू डालेंगे जिससे कि यह कड़वा नहीं होगा अगर गरम ने निम्बू डाल दिया तो हमारा आमपन्ना कड़वा हो जाएगा तो यह हमारा अच्छे से ठंडा हो गया है और यह देखिए इतना यह गाड़ा होना चाहिए आपको मैं पास से दिखा रही हूं तो यह अच्छे से ठंडा हो गया है चलो अभी हम इसको शर्व कर लेते हैं एक ग्लास लेंगे उसके अंदर में दो चम्मच के जितना आमपन्ना डालेंगे और ठंडा पानी डालेंगे तो यहां पर हमारा एकदम रिफ्रेशिंग और टेश्टी वाला आमपन्ना बनके तयार हो ग और थोड़ा सा चिया सीड डालेंगे और पानी डालेंगे तो यहां पर हमारा चिया सीड वाला आमपन्ना बनके तयार हो गया है यह बहुत ही ठंडा रहता है और हमारे पेट को अंदर से ठंडा रखता है और हमारी डाइजेस्टिव सिस्टम है उसको भी अच्छा रखता ह अभी बनाते हैं तीसरा वाला आमपन्ना, जिसमें कि मैंने थोड़ा आमपन्ना डाला है और डालेंगे सोडा, सोडा डालने से इसका फ्लेवर और भी बढ़ जाता है और पीने में बहुती अच्छा लगता है, इसके अंदर एक लेमन स्लाइस डालेंगे, थोड़ा सा फुद आमपन्ना बनाना कितना आसान है और आप इसे महिनों तक स्टोर करके भी रख सकते हो यह बिल्कुल भी खराब नहीं होगा अगर आपके घर में कोई किटी पार्टी है या बड़े है या आपको गर्मी में रोज पीना है तो आप इसे रोज भी पी सकते हो इसे कोई भी आपक बाकी का जो बचा है इसको हम स्टोर करके रख लेते हैं तो मैंने यहाँ पे एक काज का बोटल लिया है बोटल के अंदर में आप इसे स्टोर करके रख सकते हो अगर आपके पास में काज का बोटल नहीं है तो आप इसे प्लास्टिक या स्टील के बोटल में भी स्टोर करके तयार हो जाएगा दोस्तों मेरी रेसीपी पसंद आई है तो प्लीज इसे लाइक कर देना और कमेंट करके बताना मेरा आम पन्ना कैसा लगा है तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना और आम पन्ना अपने फ्रेंड सरकल में जरूर शेयर करना जो आपको यही वाला आम पन्ना पीने को मिले तो अपने फ्रेंड में शेर करना बिल्कूल ना भूले आम पन्ना की रेसेपी आप सभी ने पूरी देखी है आप सब को ठेंक्यू मिलते हैं एक नई रेसेपी के साथ तब तक के लिए बाई